एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का 25% बचत करता है, उसकी आय में 20% की वृद्धि के कारण उसका व्यय भी 20% बढ़ जाता है। अब वह हर महीने 1500 रुपये की बचत कर पाता है। उसके मूल मासिक आय ज्ञात कीजिए। अभी देखो, आय, खर्च और बचत, खर्च और बचत, फिर खर्च और बचत दोनों को जोड़ दें तो क्या बन जाएगी, इनकम। ठीक है, तो देखो हमने उसकी इनकम मान ली 100 रुपये। 100 में देखो शुरू में क्या बता रखा है, 25% बचत करता है। 100 में से कितना बचाता है, 25। इसका 25% निकालेंगे तो 25 ही आएगा। बचत कितनी है, 25। 100 में से 25 बचाता है, खर्च कितना कर देता है, 75 रुपये। ठीक है, कि दोनों के योग के बराबर ही तो होता है ना। फिर देखो क्या बता रखा है, उसकी इनकम में यानी आय में 20% की वृद्धि के कारण यानी 20% उसकी इनकम बढ़ जाती है। तो पहले कितनी थी, 100, अब 100 पे 20% बढ़ जाएगी यानी प्लस 20%। तो इसका 20% निकालेंगे तो 20 और 100 और 20 120, यानी इनकम अब हो गई 120। फिर क्या बता रखा है, उसका खर्च यानी व्यय भी क्या है, 20% बढ़ जाता है। तो अभी खर्च को भी 20% बढ़ा दो। 20% का मतलब क्या होता है, एक बटा पाँच, यानी 5 के ऊपर एक बढ़ जाती है, छः बटा पाँच हो जाएगी। तो इसका छः बटा पाँच कर दो। छः बटा पाँच करोगे तो 5 से कैंसिल हो जाएगा 15 बार में, 15 गुणा छः नब्बे, खर्च हो जाएगा 90 रुपये। अब 120 रुपये कमाता है, 90 खर्च कर देता है, तो बचाता कितना है, 120 में से 90 घटा दो, 30 रुपये अब बचाता है। पूछा क्या गया है, वह हर महीने 1500 रुपये की बचत कर पाता है। हमारे अनुसार बचत कितनी करता है, 30 की, लेकिन क्वेश्चन में कितनी बता रखी है, 1500 की। यानी 30 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 1500। तो 1500 को एक यूनिट की वैल्यू निकालेंगे तो 30 से भाग दे दो। पूछा क्या है, उसके मूल मासिक आय, तो मूल क्या थी, रियल में उसकी 100 थी पहले, ठीक है, बाद में 120 हुई थी। 100 यूनिट की वैल्यू निकालनी तो गुणा में 100 कर दो, 0 से 0 कैंसिल, 30, 3 से 5 और 0, यानी 50 बार में कैंसिल। 50 को 100 से गुणा करेंगे 5000, यानी मूल उसकी मासिक आय क्या थी रियल में, 5000 रुपये। ऑप्शन बी हो जाएगा।